तो गाइस कैसे हैं आप लोग मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उमीद करती हूँ आप लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे गॉसिप टाउन देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ क्रियतिका बेग बास ओडिडी सीजन टू इंटरस्टिंग तो चल रहा है वही फैंस के बीच ना कही ना कही ये शो बस भी क्रियेट कर रहा है जैसा कि हम सब जानते हैं इस हफते साथ लोग घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेटिड है और लेकिन ख़वर है कि इस हफते कोई भी ऐलिम हफते बीच चुके हैं पांच हफते अभी बाकी है अब ऐसे में घर में सलमान खाना आए वीकिन का वार था उन्होंने बड़ी बड़ी अनॉंस्मेंट की और इसी बीच उन्होंने फलक नास को भी जम कर आड़े हातों लिया है जी हां सलमान ने फलक का यूनों सब के सामने खोल कर दी है एक्सपोस कर दिया है उन्हें और उनका सच ला दिया है सामने जहां एक तरफ फलक अपने आपको बहुत सेफ करने की कोशिश कर रही थी काफी यूनों खोई-खोई वो नज़र आ रही है घर में और यो जब टॉर्चर टास चल रहा था तब भी उन्होंने किया और जिसको लेकर कही न कहीं वो बहुत ज़्यादा लौस्ट नजर आई है तो अब ऐसे में फलक की बहन शफाक को घर में बुलाया गया उन्हें समझाने के लिए सल्मान ने भी फलक को काफी कुछ एड़वाईस किया है और कहा है कि अपने ध्यान रखे फोकस रखे ग फलक से और बहुत ज़्यादा चीजों को लेकर उन्हें टार्गेट किया है कि वो डबल ढोल की नजर आ रही है वो अगुड बुक्स में रहना चाहती है वो दोनों नाओं पर सवार होना चाहती है यह तमाम चीजे सल्मान ने कहीं है फलक नास को वही फलक की बहन शफाक न है कि आप फलक पर होगा सल्मान की बातों का असर देखना हो का दल्चस विस वीडियो में इतना ही